साथियों, हम हर गर्मी में इसी तरह पानी से जुड़ी चुन्योतियों के बारे में बात करते रहते हैं, इस बार भी हम इस विशे को लेंगे, लेकिन इस बार चर्चा करेंगे जल सवरक्षन से जुड़े स्टार्ट अप्स की, एक स्टार्ट अप है फ्लॉक्स जैन, ये पर ये वाटर मैनेजमेंट के विकल्प देता है, ये टेक्नलोजी पानी के इस्तेमाल के पैट्रंस बताएगा और पानी के प्रभावी इस्तेमाल में मदद करेगा, एक और स्टार्ट अप है लिव एन सेंस, ये आर्टिफिशल इंट्रिजेंस और मशिन लर्निंग पर पता चल सेगेगा कि कहां कितना पानी बरभाद हो रहा है, एक और स्टार्ट अप है कुमभी कागज, एक कुमभी कागज ऐसा विशय है, मुझे पक्का विश्वास है, आपको भी बहुत पसंद आएगा, कुमभी कागज स्टार्ट अप, उसने एक विशयस काम सुरू किया बे जल कुम्भी से कागज बनाने का काम कर रहे हैं यानि जो जल कुम्भी कभी जल स्त्रोतों के लिए एक समस्या समझी जाती थी उसी से अब कागज बनने लगा है साथियों कई युवा अगर इनोवेशन और टेक्नोलोजी के जरिये काम कर रहे हैं तो कई युवा यसे भी हैं जो समाज को जागरूख करने के मिशन में भी लगे हुई है जैसे कि चतिसगड में बालो जिले के युवा है यहां के युवाओं ने पानी बचाने के लिए एक अभियान शुरू किया है यह घर घर जाकर लोगों को जल समरक्षन के लिए जागरूख करते हैं कहीं शादी ब्याज जासा कोई आयोजन होता है तो युवाओं का ये गरूप महां जाकर पानी का दुरूप्योग कैसे रोका जा सकता है इसकी जानका दित देता है पानी के स संक्र से निपटे के लिए बोरी बांद का रस्ता निकाला है बोरी बांद से पानी कट्टा होने के कारण यहां साग सबजियां भी पैता होने लगी है इससे लोगों की आवद्नी भी बढ़ रही है और इलाके की जरुते भी पूरी हो रही है जन भागीदारी का कोई भी प्रयास कैसे कई बढ़लाओं को साथ लेकर आता है खुटी इसका एक आकरशक उधारन बन गया है मैं यहां के लोगों को इस प्रयास के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मेरे प्यारे देशवासियों 1965 के युद्ध के समय हमारे पूर्व प्रधान मंतरी लालबादूर सास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था बाद में अटल जी ने इसमें जय वि विज्ज्ञान भी जोड दिया था, कुछ वर्च पहले देश के विज्ञानी कों से बात करते हुए मैंने जय अनुसंधान की बात की थी, मन की बात में आज बात एक ऐसी व्यक्ति की, एक ऐसी समस्था की, जो जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंदान, इन चारों का ही प्रतिविम है, ये सज्जन है महाराश्टर के स्रिमान सिवाजी शामराव डोले जी, सिवाजी डोले नासिक जिले के छोटे से गाउं के रहने वाले हैं, वो गरीब आदिवासी किसान परिवार से आते हैं, औ और एक पुर्व साइनिक भी है, फोज में रहते हूं उन्होंने अपना जीवन देश के लिए लगाया, रेटायर होने के बाद उन्होंने कुछ नया सिखने का फैसला किया, और एग्रिकल्चर में डिप्लोमा किया, यानि वो जय जवान से, जय किसान की तरफ बढ़ चले, अब हर पल उनकी कोशिज यही रहती है, कि कैसे कृसिक छेत्र में अपना अधिक से अधिक योगदान दे, अपने इस अभियान में सिवाजी डोले जी ने 20 लोगों की एक छोटी सी टीम मनाई, और कुछ पूर्व सहिजनिकों को भी इसमें जोडा, इसके बाद उनकी इस ट ये सहकारी संस्ता निश्क्रिय पड़ी थी, जिसे रिवायू करने का बिडावुना ने उठाया, देखते ही देखते आज वैंक्टेस्वर कोपरेटिव का विस्तार कई जीलों में हो गया है, आज ये टीम महाराष्ट और करनाटका में काम कर रही है, इससे करीब 18,000 लोग जुड़े हैं, जिनमें काफी संख्या में हमारे एक्स सर्विसमेन भी है, नासिक के माले गाउं में इस टीम के सदस्या, पान सो एकर से ज्यादा जमीन में एग्रो फार्मिंग कर रहे हैं, ये टीम जल सवरक्षन के लिए भी कई तालाब भी बनवाने में जुटी है, खास के उगाये अंगुरों को यूरोप में भी एक्सपोर्ट किया जा रहा है, इस टीम की जो दो बड़ी विशेस्ता हैं, जिसने मेरा ध्यान आकरसित किया है, वो ये है जय विज्ञान और जय अनुसंधान, इसके सदस्य टेक्नोलोजी और मोडन एग्रो प्रैक्टिस का अध अधिक से अधिक उप्योग कर रहे हैं, दूसरी विशेस्ता यह हैं कि वे एक्सपोर्ट के लिए जरूरी कई तरह के सर्टिफिकेशन पर भी फोकस कर रहे हैं, सहकार से समरुद्धी की भावना के साथ काम कर रही, इस टीम की मैं सरहाना करता हूँ, इस प्रयास से ना सिर् बड़ी संख्या में लोगों का ससक्तिकन हुआ है, बलकि आज ही विका के अनेक साधन भी बने हैं, मुझे उमीद है कि हप्रयास मन की बात के हर स्रोता को प्रेरित करेगा.